नमस्कार दोस्तों, indian polity lecture number 97 होगा। संविधान के भाग 22 की हम चर्चा करेंगे, जो कि भारत के संविधान का आखिरी भाग होगा। आप जानते हैं नंबर वाइज अगर देखा जाए टोटल 22 भाग है ना, तो ये आखिरी भाग है। और इस भाग का नाम है संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन। जो चार अनुच्छेद इसमें पढ़ने हैं आपको, आर्टिकल तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पंचानवे। तीन सौ तिरानवे आर्टिकल का नाम है संक्षिप्त नाम, तीन सौ चौरानवे प्रारंभ क्या है डिटेल में हम पढ़ेंगे ही, और आर्टिकल तीन सौ चौरानवे ए हिंदी में प्राधिकृत पाठ और तीन सौ पंचानवे निरसन। सभी की हम चर्चा करेंगे एक एक करके, आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में प्राधिकृत पाठ, निरसन, संविधान का भाग 22 हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले जितने भी आपको indian polity के लेक्चर पढ़ाए गए हैं 96, वो पढ़ लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फोल्डर का लिंक दूंगा, पूरा फोल्डर आप पढ़ लीजिए, बहुत ही आनंद आने वाला है, बहुत ही सरल से सरल भाषा में एक्सप्लेन किया गया है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहला आर्टिकल आता है आर्टिकल तीन सौ तिरानवे। आर्टिकल तीन सौ तिरानवे के अंदर हमारे संविधान को एक शॉर्ट टाइटल दिया है। तो हमारे संविधान का संक्षिप्त नाम क्या है? भारत का संविधान। जैसे कोई किताब होती है, उस किताब का कोई टाइटल होता है ना, वैसे ही संविधान भी एक किताब है और उस पुस्तक का जो शॉर्ट टाइटल है वो क्या है? भारत का संविधान। ये आर्टिकल तीन सौ तिरानवे में लिखा हुआ है। तो आर्टिकल तीन सौ तिरानवे में क्या लिखा हुआ है कि संविधान का संक्षिप्त नाम होगा भारत का संविधान, आसानी से याद हो जाएगा। और आर्टिकल तीन सौ चौरानवे प्रारंभ शब्द लिखा हुआ है। मैं आपको बताऊं, आपको याद भी होगा, 26 नवंबर की बात है। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था, लेकिन लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ था, ये आप सभी जानते हैं। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में संविधान बना था, लागू नहीं हुआ था, लेकिन कुछ आर्टिकल ऐसे थे जो उसी समय लागू हो गए थे। ऐसे 16 आर्टिकल थे जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू हो गए थे और बाकी का जो पूरा संविधान है वो 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ था। ऐसे कौन से आर्टिकल लागू हुए थे उसका जिक्र आर्टिकल तीन सौ चौरानवे में किया गया था। तो सबसे पहला आर्टिकल तीन सौ चौरानवे ये खुद लागू हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में। और इसके अलावा आर्टिकल पाँच, छः, सात, आठ, नौ जो कि सिटीजनशिप आपने पढ़ा हुआ, और आर्टिकल साठ, तीन सौ चौबीस, तीन सौ छाछठ, तीन सौ सतासठ, तीन सौ नवासी, तीन सौ अस्सी, तीन सौ अट्ठासी, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, ये जो हैं 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से ही लागू हो गए थे। और बाकी का जो शेष जो प्रावधान है वो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। तो यही आर्टिकल तीन सौ चौरानवे में लिखा हुआ है। ठीक है, इसके अलावा आर्टिकल तीन सौ चौरानवे ए इसे बाद में जोड़ा गया है।
इसे हमारे संविधान में अट्ठावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी में जब किया गया था तब जोड़ा गया था। और इस अनुच्छेद के तहत हमारे मूल संविधान को हिंदी भाषा में अनुवादित किया गया। आपको मालूम होना चाहिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो संविधान बनकर तैयार हुआ था वो इंग्लिश भाषा में था, ठीक है। तो इसका हिंदी में जो अनुवाद है वो अट्ठावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी के तहत किया गया था। आर्टिकल तीन सौ चौरानवे में ए में इसका जिक्र किया गया है। ये अधिकार राष्ट्रपति को दिया गया था कि वो हमारे मूल संविधान का जो इंग्लिश वर्जन है उसको हिंदी में वो अनुवादित करवाएं अपनी निगरानी में, ठीक है। तो इसका हिंदी में अनुवाद किया गया क्योंकि आप जानते हैं बहुत सारी जनता हमारी ऐसी थी कि जिसे इंग्लिश आती नहीं थी, तो उसके जो टेक्निकल कुछ टर्म थे बहुत ही डिफ़िकल्ट थे, इसलिए हिंदी में कन्वर्ट करवाया गया। इसके बाद आखिरी आर्टिकल, आर्टिकल तीन सौ पंचानवे, इसमें निरसन शब्द लिखा हुआ है। निरसन का मतलब होता है समाप्त। ये पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है, फिर भी मैं बता दे रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि अंग्रेज़ों के द्वारा, अंग्रेज की जो इंग्लैंड की जो पार्लियामेंट थी उसके द्वारा भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस और भारत शासन अधिनियम 1935 आया था, ठीक है। जब तक हमारा संविधान लागू नहीं हुआ था तब तक हमने भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत हम शासन व्यवस्था चला रहे थे। तो जो ही हमारा संविधान लागू हुआ हमने आर्टिकल तीन सौ पंचानवे में ये लिख दिया कि अब से जो स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस है और भारत शासन अधिनियम 1935 है इसे समाप्त किया जाता है, ठीक है। हालांकि आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि हमारे संविधान में बहुत सारी बातें हमने भारत शासन अधिनियम 1935 से कुछ उसमें संशोधन करके ले लिया है और बाकी अन्य बातें अलग-अलग देशों से ली गई हैं, वो आपको ऑलरेडी बताया गया है। तो ये था आर्टिकल तीन सौ पंचानवे। तो कोई भी डाउट हो संविधान से संबंधित आप कमेंट कीजिएगा। इसके बाद वाले वीडियो में आपको मैं बताऊंगा जो नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल जो ऑफिस हैं, जो नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल जो संविधान में जिनका जिक्र नहीं है जिन निकायों का, उसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम अब चलते हैं। कोई डाउट हो कमेंट कीजिएगा। स्क्रीन पे चार लेक्चर आ रहे हैं, देख लीजिएगा। नमस्कार।